नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आप सभी का स्वागत है करंट अफेयर्स की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2024 को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो को Trick Point चैनल पर देख रहे हैं तो अभी हाल ही में मैंने करंट अफेयर्स ट्रिक नाम से एक नया चैनल बनाया है, जिस पर केवल और केवल करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड होती हैं ट्रिक के माध्यम से, और आगे चलकर करंट अफेयर्स की सभी वीडियो केवल और केवल उसी चैनल पर अपलोड की जाएंगी। तो अगर आप अभी तक उस चैनल पर नहीं पहुंचे हैं तो उस चैनल की लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पिन की हुई मिल जाएगी। आप उस लिंक के जरिए उस चैनल पर पहुंच सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपराधिक न्याय प्रशासन सम्मेलन 2024 की, जो कि आयोजित किया गया गुवाहाटी में। तो यहाँ पर देखिए आपराधिक न्याय शब्द लिखा हुआ, मतलब ऐसा मानिए कि अपराध हुआ है तो न्याय चाहिए, और अपराध का जो न्याय है वो कहाँ मिलता है? अदालत में मिलते हैं। और गुवाहाटी में देखिए क्या मिल जाएगा आपको शब्द, गा, वा और हा, यानी गवाह। तो न्याय किसके आधार पर मिलता है? गवाह और सबूत के आधार पर। तो गवाह फॉर गुवाहाटी। तो याद रखिएगा आपराधिक न्याय प्रशासन सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? गुवाहाटी में। नेक्स्ट है भारतीय विश्लेषणात्मक सम्मेलन 2024, जो कि आयोजित किया गया है देहरादून में। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, विश्लेषणात्मक में विष, विष मतलब जहर। आपको पता है कि जहर का जो तोड़ है पहले के टाइम पे आयुर्वेद में आसानी से मिल जाता था। तो आयुर्वेद में जो हरी पत्तियां होती थी, हरी पत्तियों का जो रस है, नॉर्मली मान लीजिए जड़ी बूटी है कोई तो हरी रहती थी, तो उनका रस जो है निचोड़ के पिला देते थे तो विष चला जाता था। तो आपको ऐसे याद हो जाएगा हरा फॉर देहरादून। तो याद रखिएगा आप ऐसे कि भारतीय विश्लेषणात्मक सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? देहरादून में। या फिर आपको यही पता है कि अगर कोई व्यक्ति विष पी लेता है तो उसका जो देह है उसका रंग नीला हो जाता है, तो देह का रंग नीला हो जाता है, देह फॉर देहरादून। तो ऐसे भी आप याद रख सकते हो। फिर है वॉन जलवायु सम्मेलन 2024 और ये आयोजित किया गया है जर्मनी में। अब देखिए वॉन, वॉन को याद करने के लिए कर लेते हैं वर्ण। वर्ण करना मतलब जलना होता है, और जलवायु में भी जल शब्द आपको मिल जाएगा, मतलब जलना। जर्मनी में जर्मनी यानी यहाँ भी जलना जरना शब्द आपको मिल जाएगा। तो तीनों में आपको ऐसा मिल जाएगा। तो याद रखिएगा आप ऐसे कि बान जलवायु सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? जर्मनी में। फिर अगला है 112वां अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन 2024 और यह आयोजित किया गया है जिनेवा में। अब देखिए श्रम की बात हो रही है तो मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो कि कड़ी मेहनत करते हैं। मेहनत दो तरीके से होता है, एक हार्ड वर्क और दूसरा स्मार्ट वर्क। तो जाहिर सी बात है, मान लीजिए कोई केवल मेहनत ही मेहनत करता है और दिमाग नहीं लगाते हैं, ठीक है, तो जाहिर सी बात है उसका जो परिभाषा है वो किससे दे दी जाएगी? जानवरों से दे दी जाएगी। जैसे गधे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, बैल बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो जानवरों से परिभाषित कर दिया जाएगा अगर कोई बहुत ज़्यादा श्रम कर रहा है और दिमाग नहीं लगा रहा है तो, तो जानवर फॉर जेनेवा। तो याद रखिएगा 112वां अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन 2024 कहाँ पर आयोजित किया गया है? जिनेवा में। तो ये ट्रिक केवल और केवल याद करवाने के लिए, तो आप इसको गलत ढंग से बिल्कुल मत लीजिएगा, ठीक है। तो केवल याद करने की दृष्टि से देखिएगा। नेक्स्ट है एससीओ वार्षिक शिखर सम्मेलन 2024 और यह आयोजित किया गया अस्ताना में। अब देखिए S C O, S C, S C शब्द लिखा हुआ है और यहाँ पर अस्ताना में स्टार्टिंग में एस, एस है ना, अस्ताना। तो याद रखिएगा आप ऐसे कि एससीओ वार्षिक शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? एस फॉर अस्ताना में, ठीक है। फिर अगला है प्लास्टिक रिसाइकलिंग और स्थिरता पर वैश्विक सम्मेलन 2024 और यह आयोजित किया गया नई दिल्ली में। अब देखिए रिसाइकलिंग की बात हो रही है तो ऐसा मानिए कि रिसाइकल होने की बात अगर करें तो हमारे शरीर में ऐसा कौन सा पार्ट है जो रिसाइकल हो जाते हैं। तो नॉर्मली आपने सुना होगा कि सामने वाला बोला है कि उसका दिल टूट गया है, तो मान लीजिए किसी का दिल टूट जाएगा तो उसकी डेथ हो जाएगी। तो दिल टूटने के बाद हो सकता है जल्दी से रिसाइकल हो जाता हो, जुड़ जाता हो, तभी तो वो जिंदा रहता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि दिल फॉर नई दिल्ली। तो याद हो जाएगा आपको ऐसे कि प्लास्टिक रिसाइकलिंग और स्थिरता पर वैश्विक सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है ग्लोबल इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिखर सम्मेलन 2024 और यह भी आयोजित किया गया नई दिल्ली में। तो इस बार दिल्ली को याद करने के लिए बिल्ली कर लेते हैं और आर्टिफिशियल में आपको शब्द मिल जाएगा आरती। तो अगर आपने जीवों के गुणसूत्र वाली वीडियो देखी है तो मैंने आपको बताया था कि बिल्ली के कितने गुणसूत्र होते हैं, 38 गुणसूत्र होते हैं, है ना, 38 जोड़े गुणसूत्र होते हैं, जोड़े में 38 दूना 76 हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए उसको हम लोगों ने कैसे याद किया था कि बिल्ली बोलती है मैं आऊँ, मैं आऊँ। तो घर में अगर बोले कि मैं आऊँ तो जाहिर सी बात है बिल्ली तबाही मचा के रख देती है, दूध दही पी जाती है। तो बोलते हैं ना कि हाँ हाँ आओ मैं तुम्हारी आरती उतारता हूँ डंडे से, तो आरती फॉर 38 ऐसे याद किया था। तो यहाँ पर आरती फॉर आर्टिफिशियल याद रखना है। तो याद रखिएगा कि ग्लोबल इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिखर सम्मेलन 2024 जो है कहाँ आयोजित किया गया है? बिल्ली फॉर नई दिल्ली में। अगला है नाटो शिखर सम्मेलन 2024 जो कि मनाया गया है या फिर आयोजित किया गया है अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में। अब देखिए नाटो, नाटो को याद कर लेते हैं, नातों, नाते रिश्तेदारों की बात हो रही है और आपको पता है सबसे ज़्यादा नात और रिश्तेदार किनके होते हैं? अमीर लोगों के, है ना। जो गरीब लोग होंगे तो उनसे रिश्ता रखना बहुत सारे लोग पसंद नहीं करते हैं और आपने देखा होगा अमीरों के यहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठा हो जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा नात रिश्तेदार कहाँ आते हैं? अमीरों के यहाँ, तो अमीर फॉर अमेरिका। तो याद रखिएगा नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? अमेरिका में।
नेक्स्ट है विश्व नेताओं का शिखर सम्मेलन 2024 और यह आयोजित किया गया है लंदन में। तो कैसे याद हो जाएगा, यहाँ पर देखिए विश्व नेताओं, तो विश्व का नाता याद करने के लिए कर लेते हैं, विश्व नेता को नाता। तो आपको पता है विश्व का अगर पूरे देश का नाता की बात करें तो पूरे देश का रिलेशन किस चीज़ से है, बिजनेस से है, है ना, व्यापार से है। व्यापार मतलब लेन देन से है। तो आप ऐसा कह सकते हो कि पूरे विश्व का नाता लेन देन से है, तो लेन देन फॉर लंदन, तो याद हो जाएगा विश्व नेताओं का शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है, लंदन में। नेक्स्ट है वैश्विक मेडटेक सम्मेलन 2024 जो कि आयोजित किया गया नई दिल्ली में। तो यहाँ पर देखिए मेडटेक, मेड को याद करने के लिए मैड कर लेते हैं, मैड मतलब पागल, और दिल्ली में दिल शब्द आपको मिल जाएगा। तो मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है उसका दिल किसी से लग गया तो जाहिर सी बात है वो उसके लिए मैड हो जाएगा, पागल हो जाएगा, उसके आगे पीछे घूमेगा। तो दिल लग गया है तो मैड हो जाएगा, तो आपको ऐसे याद हो जाएगा वैश्विक मेडटेक सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है, नई दिल्ली में। नेक्स्ट है जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया इटली में। अब देखिए क्या लिखा हुआ है, जी सेवन। सेवन करने की बात हो रही है, सेवन करना मतलब किसी भी चीज़ को खाना। जैसे बोलते हैं ना कि आपको दाल का सेवन ज़्यादा करना है, आपको फलों का सेवन, सब्जियों का सेवन ज़्यादा करना है, तो सेवन करना मतलब ग्रहण करना, खाना। और यहाँ पर देखिए इटली में ईटली, ईट मतलब भी खाना होता है, तो आप ऐसे याद रखिएगा अगर कोई व्यक्ति किसी भी चीज़ का सेवन कर रहा है तो जाहिर सी बात है ईट कर रहा है, तो आपको याद हो जाएगा जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 जो है ये कहाँ पर आयोजित किया गया है, इटली में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है क्रिटिकल मिनरल शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। तो क्रिटिकल मिनरल, मिनरल की बात हो रही है, मिनरल मतलब धातु होते हैं, और नई दिल्ली में आपको शब्द मिल जाएगा दिल, और आपको पता है दिल जो है इसको भी एक मिनरल की तरह ट्रीट किया जाता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि सामने वाले ने दिल चुरा लिया, और चुराते कौन सी चीज़ है जो मूल्यवान हो, और मूल्यवान चीज़ कौन सी होती है, मिनरल होती है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि दिल को मिनरल की तरह ट्रीट करते हैं। तो क्रिटिकल मिनरल शिखर सम्मेलन जो है 2024 का, इसका आयोजन कहाँ किया गया है, नई दिल्ली में। फिर अगला है विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नीदरलैंड के रॉटरडम में। तो यहाँ पर हाइड्रोजन मतलब हाइड्रोजन, डरने की बात हो रही है, और नीदरलैंड में आपको शब्द मिल जाएगा निडर, तो जो निडर होते हैं वो नहीं डरते हैं, तो हाई नहीं डरते हैं कौन, जो निडर होते हैं। या फिर रॉटरडम याद रखना है आपको, तो डम में आपको दम मिल जाएगा, तो जिनके अंदर दम होती है वो डरते नहीं है। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन जो है 2024 का, इसका आयोजन कहाँ किया गया है, नीदरलैंड के रॉटरडम में। नेक्स्ट है आपदा प्रतिरोधी ढांचे पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में।
तो कैसे याद रखेंगे, आपदा की बात हो रही है और नई दिल्ली में दिल, तो आपको पता है जब किसी भी व्यक्ति के सामने कोई भी मुसीबत आ जाए, जैसे मान लीजिए आप कहीं पर खड़े हो और आपके सामने एक एक किंग कोबरा आ जाए या फिर शेर आ जाए, तो आपके दिल की जो धड़कन है वो तेज हो जाएगी, है ना। जब भी आपके सामने आपदा आती है तो आपके दिल की धड़कन तेज हो जाती है ऑटोमेटिक, तो दिल प्रभावित होता है सबसे पहले, तो दिल फॉर दिल्ली यानी नई दिल्ली। तो याद रखिएगा आपदा प्रतिरोधी ढांचे पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है, नई दिल्ली में। नेक्स्ट है महासागर दशक सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है स्पेन में। कैसे याद रखेंगे, महासागर दशक में आपको शब्द मिल जाएगा महासागर में डसा, डसते कौन है, नाग, और आपको पता है पानी में भी होते हैं सांप और वो डस लेते हैं। तो महासागर के बीच में अगर किसी ने, किसी नाग ने डस लिया है किसी इंसान को, तो जाहिर सी बात है वो पेन से तड़पता रहेगा, क्योंकि वहाँ पर तो दवा की नहीं जा सकती है, बीच में है तो बहुत टाइम लगेगा। तो पेन होगा अगर महासागर में डस लिया है नाग ने, तो पेन फॉर स्पेन। तो याद रखिएगा महासागर दशक सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है, स्पेन में किया गया है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नेपाल में। तो कैसे याद हो जाएगा, इंद्रधनुष, आपने देखा होगा इंद्रधनुष रेनबो की बात हो रही है, तो रेनबो जो होता है बहुत बड़ा दिखता है आसमान में, तो जाहिर सी बात है उसको नाप पाना मुश्किल है, है ना। छोटा सा अगर धनुष हो तो नाप लेंगे, लेकिन इंद्र का धनुष कितना बड़ा बना रहता है आसमान में रेनबो, तो उसको नाप पाना मुश्किल है। तो नापना फॉर नेपाल, नापाल नेपाल, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन 2024 जो है इसका आयोजन नेपाल में किया गया है। फिर अगला है वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन जो है संयुक्त अरब अमीरात के मसदर में किया गया है। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी, यानी विश्व के भविष्य के एनर्जी की बात हो रही है। तो जाहिर सी बात है, मतलब लोग ये सोच रहे हैं कि भविष्य में भी एनर्जी मिलती रहे, मतलब उनको सदा एनर्जी चाहिए, एनर्जी कम ना हो बल्कि सदा मिलती रहे, ऐसा कुछ थिंकिंग दिमाग में आ रहा है। तो सदा मिलती रहे तो मसदर में माँ के बाद आपको सद मिल जाएगा सदर, मतलब सदा। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी शिखर सम्मेलन 2024 जो है इसका आयोजन किया गया है मसदर में, ठीक है। नेक्स्ट है परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है बेल्जियम में। तो कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर देखिए परमाणु ऊर्जा और बेल्जियम में आपको शब्द मिल जाएगा बेल मतलब बैल, और परमाणु में आपको शब्द मिल जाएगा मारू ऊर्जा, ठीक है। मारू ऊर्जा मतलब ऐसा बोल रहा है बैल कि मैं मारूंगा तो ऊर्जा होगी। जाहिर सी बात है बैल जो होते हैं गुस्से वाले होते हैं, तो अगर किसी को मार देते हैं तो सामने वाला उड़ जाता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 जो है इसका आयोजन कहाँ किया गया, बेल फॉर बेल्जियम में। नेक्स्ट है लोकतंत्र के लिए एआई जोखिम की चेतावनी सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है दक्षिण कोरिया में। कैसे याद रखेंगे? लोकतंत्र में आपको शब्द मिल जाएगा तंत्र। तंत्र विद्या की बात हो रही है। तंत्र विद्या जिसको काला जादू भी बोलते हैं और काला को बहुत जगह करिया भी बोलते हैं। तो करिया फॉर कोरिया यानी दक्षिण कोरिया, करिया मतलब काला होता है ना, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि लोकतंत्र के लिए एआई जोखिम की चेतावनी सम्मेलन 2024 कहाँ पर आयोजित किया गया है? दक्षिण कोरिया में, ठीक है। या फिर यहाँ पर दक्षिण याद रखना है तो दक्षिण में दाक्षिण शब्द आप ढूंढ लीजिएगा। तो आपको पता है काला जादू जो है करवाया जाता है तो किसी न किसी के सुख चैन को छीन लेते हैं, है ना, और काला मतलब करिया, तो ऐसे आप इसको याद रख सकते हो। फिर अगला है नीम शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। तो नीम आपको पता है कड़वी होती है और नई दिल्ली में दिल शब्द लिखा हुआ है। तो बहुत सारे लोग ऐसा बोल देते हैं ना कि वो दिल का बहुत अच्छा है, बस उसके शब्द कड़वे हैं, है ना, मतलब वो बोलता कड़वा है लेकिन दिल का बहुत अच्छा है, ऐसे नॉर्मली सब बोलते हैं। तो कड़वा बोलता है मतलब नीम की तरह बोलता है। तो नीम शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है सार्वजनिक स्वास्थ्य भारत सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में ही। तो स्वास्थ्य की बात हो रही है, स्वास्थ्य आपको पता है मनुष्य के शरीर से संबंधित है, मतलब मनुष्य का शरीर क्या है, स्वस्थ है, ऐसा बोला जा रहा है। और दिल्ली एकमात्र ऐसा नाम है जहां पर मनुष्य के शरीर के किसी अंग का नाम आता है। तो अंग है दिल, है ना, और दिल अगर सही है तो मनुष्य स्वास्थ्य है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि सार्वजनिक स्वास्थ्य भारत सम्मेलन 2024 जो है इसका आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। फिर अगला है ग्लोबल बिजनेस कॉन्क्लेव जिसको बोला गया है महाबीज 2024 और इसका आयोजन किया गया है संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में। तो यहाँ पर बिजनेस की बात हो रही है और आपको पता है जो लोग बिजनेस करते हैं उनके पास अरबों रुपए होते हैं और वो अमीर होते हैं। तो अरबों रुपए के अमीर होते हैं तो अरब अमीर फॉर संयुक्त अरब अमीरात। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि यह सम्मेलन कहाँ किया गया है? संयुक्त अरब अमीरात में। फिर अगला है विश्व पुलिस शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन भी दुबई में किया गया है। तो कैसे याद रखेंगे? पुलिस में आपको शब्द मिल जाएगा पुल, मतलब पुल की बात हो रही है और आपको पता है जो पुल होता है वो एक भाग को दूसरे भाग से जोड़ता है, है ना, मतलब दो भागों को आपस में जोड़ता है। मान लीजिए नदी का किनारा है तो दोनों नदियों के किनारे को आपस में जोड़ने का काम कौन करता है? पुल करता है। तो दो से आपको दुबई याद हो जाएगा, दुबई दुबई, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि विश्व पुलिस शिखर सम्मेलन 2024 जो है इसका आयोजन क्या कहाँ किया गया है? दुबई में किया गया है। फिर अगला है फोर्टीनवा वैश्विक अप्रवासन सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। तो नई में आपको शब्द मिल जाएगा नया, मतलब न्यू, और यहाँ पर शब्द क्या लिखा हुआ है? अप्रवासन। अप्रवासन और प्रवासन दो शब्द होते हैं, एक प्रवासी दूसरा अप्रवासी। प्रवासी मतलब ऐसे लोग जैसे मान लीजिए कोई भारत का है और अमेरिका जा रहा है काम के लिए, ठीक है, और काम करके फिर वो भारत भी आ जाता है, मतलब नागरिकता कहाँ की है? भारत की। लेकिन अप्रवासी लोग वो होते हैं जैसे मान लीजिए भारत के हैं लेकिन उन्होंने अब भारत की नागरिकता छोड़कर विदेशों में नागरिकता ले ली है। तो अप्रवासी लोग जो हैं वो जहाँ जाते हैं वहाँ के लिए क्या होते हैं, नए होते हैं, है ना, नए होते हैं ना, क्योंकि वो जा रहे हैं वहाँ पर नए नए, तो नए फॉर नई दिल्ली। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि फोर्टीनवा वैश्विक आप्रवासन सम्मेलन 2024 कहाँ पर आयोजित किया गया है, नई दिल्ली में। फिर अगला है सातवां हिंद महासागर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है ऑस्ट्रेलिया में। तो हिंद महासागर ऐसा समझे कि हिंदुस्तान का महासागर है, तो अगर हिंदुस्तान का महासागर है और वहाँ पर कोई कब्जा करने की कोशिश करेगा तो जाहिर सी बात है कि अस्त्र चल जाएगा, झगड़ा हो जाएगा। आपको पता है हम भारतीय लोग किसी को एक इंच ज़मीन भी देना पसंद नहीं करते। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग क्या करते हैं, एक इंच के चक्कर में ही एक दूसरे का सर फोड़ देते हैं। तो आप ऐसा कह सकते हो कि एक इंच के चक्कर में यहाँ पर लड़ाई हो जाती है। तो अगर कोई पूरा का पूरा महासागर छीनने की कोशिश करेगा तो जाहिर सी बात है अस्त्र शस्त्र चल जाएंगे। तो अस्त्र फॉर ऑस्ट्रेलिया। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि सातवां हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है, ऑस्ट्रेलिया में। फिर अगला है विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 और इसका भी आयोजन किया गया है संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में। तो सरकार को कर लेते हैं सरकारी, तो जिसके पास सरकारी जॉब है तो जाहिर सी बात है वो अमीर हो जाता है, है ना। सरकारी जॉब वाले व्यक्ति अमीर हो जाते हैं, अरबों रुपए उनके पास आ जाएंगे धीरे धीरे। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि ये विश्व सरकार शिखर सम्मेलन जो है इसका आयोजन कहाँ किया गया है, संयुक्त अरब अमीरात में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है उन्नीसवां एन ए एम सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है कंपाला में। तो कैसे याद हो जाएगा यहाँ पर एन ए एम याद करने के लिए कर लेते हैं नाम। तो आपने देखा होगा पुरानी फिल्मों में जो डाकू लोग होते थे तो वो हमेशा ये बोलते थे कि मेरे नाम से पूरा का पूरा जिला या फिर पूरा का पूरा क्षेत्र कांपता है। तो नाम से लोग कांपते थे डाकुओं के, तो कांपना फॉर कंपाला। तो याद रखिएगा उन्नीसवां नैम सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है, कंपाला में। नेक्स्ट है शांति के लिए बारहवां बौद्ध सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। तो बारह और बौद्ध शब्द लिखा हो तो याद करने के लिए कर लेते हैं बड़ा बुद्धू। तो बड़ा बुद्धू कौन होता है, दिल होता है, है ना। दिमाग वाले लोग बुद्धू नहीं होते, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि बड़ा बुद्धू कौन होता है, दिल होता है, दिल फॉर दिल्ली यानी नई दिल्ली। तो आपको याद हो जाएगा शांति के लिए बारहवां बौद्ध सम्मेलन 2024 जो है इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। फिर अगला है जलवायु शिखर सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है मुंबई में। कैसे याद हो जाएगा यहाँ पर देखिए मुंबई जिसको पहले बोलते थे बम्बई, यानी बम शब्द आपको मिल जाएगा। और जलवायु में जल, तो आपको पता है अगर कहीं पे बम फूट जाए तो जाहिर सी बात है आसपास का क्षेत्र या फिर इंसान अगर खड़ा है तो जल जाएगा, तो जलना फॉर जलवायु। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जलवायु शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है, मुंबई में। नेक्स्ट है एसोचैम द्वारा आयोजित सेकंड वैश्विक आईपी लीडरशिप सम्मेलन 2024 और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। तो लीडरशिप में यहाँ पर शब्द आपको मिल जाएगा लीडर, तो आपको पता है हमारे भारत के जो लीडर हैं वो कहाँ पर ज़्यादातर देखने को मिलेंगे, नई दिल्ली में, है ना, संसद में। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो आईएसओचैम द्वारा आयोजित सेकंड वैश्विक आईपी लीडरशिप सम्मेलन 2024 है इसका आयोजन कहाँ किया गया है, नई दिल्ली में।
तो इस तरीके से अपना टॉपिक कंप्लीट हुआ। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ, अगर आप एमसीक्यू टेस्ट सॉल्व करना चाहते हैं मेरे द्वारा अपलोड की गई यूट्यूब पर किसी भी वीडियो के, तो आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च करिएगा ट्रिक पॉइंट क्विज और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।